Hello everyone friends, वेलकम बैक to advancekala। आप सब कैसे हो? होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम इस साड़ी का छोटे-छोटे टुकड़े हैं उसका रीयूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने साड़ी ली और फिर ले लिया है अस्तर। अब अस्तर को मैंने ले कर लिया है फोर फोल्ड और 10 ईयर गर्ल के लिए ड्रेस बना रही हूँ। तो ऊपर की जो चोली है हम 12 इंचेस रखेंगे और शोल्डर जो है 12 इंचेस है और आर्महोल का मार्किंग करेंगे हम 6 इंचेस पे। इस तरीके से मार्किंग करने के बाद अब हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो आपकी जो भी चेस्ट है उसका चौथा भाग लीजिए और उसमें लूजिंग ऐड कर दीजिएगा 1 इंचेस। 7 इंचेस हमने चेस्ट पे मार्किंग की और 6.5 इंचेस पे हमने वेस्ट पे मार्किंग की है। उसमें भी हम सेम तरीका है और 1 इंचेस हम मार्जिन का एक्स्ट्रा लेंगे और यहाँ पे आर्महोल पे गोलाई दे देंगे कुछ इस तरीके से। और ऊपर से शोल्डर हमें 1 इंचेस डाउन जाना है और ये फ्रंट का हमने मार्किंग कर लिया है। मोबाइल ऊपर से थोड़ा सा नीचे हो गया था जिसकी वजह से दिख नहीं रहा है। 1 इंचेस हमें डाउन जाना है और अब हम कटिंग कर लेंगे। देखिए ऊपर की ओर से जो हमने मार्किंग की थी वहाँ हमने 1 इंचेस डाउन गए हैं। और इस तरीके से कटिंग करने के बाद दोनों अस्तर को अलग कर लीजिए और फ्रंट का जो आर्महोल है उसे कट कर लें। अब फ्रंट का आर्महोल हमने कट कर लिया है। अब हम नेक की मार्किंग करेंगे 2 इंचेस पे और डीप में हम जाएंगे 5 इंचेस पे। आप अपने अकॉर्डिंग नेक की मार्किंग कर सकते हैं और यहाँ पे आप जो भी शेप देना चाहें दे सकती हैं। मैं यहाँ पे स्क्वायर शेप दे रही हूँ। अब आप देख सकती हैं हमारा नेक फ्रंट का कट हो चुका है। अब बैक में हम नीचे जाएंगे 2 इंचेस और फिर यहाँ बैक साइड का जो नेक है वहाँ पे गोलाई दे के राउंड शेप में इसे कट कर लेंगे। अब अस्तर हमने कट कर लिया। अब जो साड़ी थी उसी में से हम इसी के नाप से कपड़ा कट करेंगे। देखिए नेक इस तरीके से हमने कट कर लिए हैं। तो ये हमने इसी के नाप से थोड़ा-थोड़ा बड़ा रखा है ताकि ये शिफॉन का कपड़ा है जिसकी वजह से आगे पीछे हो जाएगा। अब नेक पे हम सिलाई लगा देंगे फ्रंट और बैक में सेम तरीके से। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे ऐसे कट कर लेना है आपको और फिर जहाँ जहाँ इस तरीके से राउंड शेप देना है और सिलाई कट ना जाए उसका ध्यान रखना है आपको। अब हम इसे इस तरीके से पलट लेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करेंगे और दोनों पार्ट को जोड़ेंगे। अब देखिए हमने दोनों पार्ट को जोड़ लिया है और एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लिया और यहाँ पे कॉर्नर पे हम कट लगाएंगे इस तरीके से साइड साइड पे और फिर इसे सीधा करके टॉप की स्टिच इसमें भी कर देंगे।
ये हमारा फ्रंट का पार्ट भी रेडी, दोनों पार्ट हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम नीचे का घेरा बनाएंगे, उससे पहले हम फ्रंट का जो नेक है उसमें डिज़ाइन करेंगे। तो ये जो साड़ी में लेस थी उसे ही हमने ले लिया है, इस तरीके से कट किया और यहाँ पे लंबाई पे रखा और छोटे-छोटे टुकड़े ऐसे यहाँ रखे हैं। तो ये हम यहाँ पे ऐसे रखेंगे और एक इंच इसकी सेंटर में जगह बनाते हुए दूसरी लेस अटैच करेंगे और साइड में इसके ऊपर दो लेस अटैच कर लेंगे कुछ इस तरीके से। इसके ऊपर सिलाई लगाते हुए फोल्ड करते हुए हमें अटैच कर लेना है। तो ये देखिए हमारा ये फ्रंट का हो गया। अब हम घेरा बनाएंगे। तो घेरा के लिए हमने अस्तर यहाँ पे लिया है। तो इसकी लंबाई है थर्टी थ्री इंचज़ और चौड़ाई है नाइनटीन इंचज़। अब हम क्या करेंगे, इसकी जो साड़ी का कपड़ा था घेरे के लिए उसमें से हम इस तरीके से लेस को रहने देंगे और घेरे का कपड़ा वन इंचज़ बड़ा रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे नाइनटीन इंचज़ लंबाई थी तो यहाँ ट्वेंटी इंचज़ है और लंबाई फिफ्टी टू इंचज़ रखी है साड़ी की, ताकि घेरदार हमारा फ्रॉक बने। नीचे से हम अस्तर को फोल्ड कर लेंगे और जो मेन पार्ट है उसे भी फोल्ड करेंगे और इस तरीके से चुनटे लेंगे हमारे ऊपर की जो चोली है उसी के बराबर रखेंगे नीचे का अस्तर। तो यहाँ अस्तर को हमने चुनटे ले ली, फिर जो हमारा मेन साड़ी का पार्ट था उसे भी ले लिया है, दोनों को जोड़ लेंगे और स्टिच कर लेंगे। देखिए पहले नाप लेना और फिर दोनों को जोड़ लें। जोड़ने के बाद अब हम चोली के साथ इसे जोड़ेंगे। देखिए दूसरा पार्ट भी हमारा रेडी हो चुका है। अब हमारा फ्रंट का जो चोली है उसके साथ इस तरीके से जोड़ लेंगे सिलाई लगा के। अब देखिए दोनों में हमने इसी तरीके से जोड़ लिया है। अब हम यहाँ पे शोल्डर को जोड़ लेंगे। शोल्डर को जोड़ने के बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ क्रॉस में कट की हुई पाइपिंग ली है, अस्तर का कपड़ा है, इसे हम इस तरीके से सीधी साइड से लगाना है और फिर बैक साइड में आपको फोल्ड करना है और ध्यान रखना है कि जो अस्तर है वो बाहर की ओर दिखना नहीं चाहिए। तो यहाँ आप देख सकती हैं हमने दोनों बैक साइड में फोल्ड कर लिया है। अब हम लेंगे सेवन इंच इसकी इलास्टिक, तो जिससे क्या है फिटिंग बहुत ही अच्छी रहती है, लूज भी नहीं लगता और पहनने में बच्चों को कंफर्टेबल रहता है। आप बच्चों को अगर चाहें तो दो लूज ही ड्रेस बनाएंगे तो अच्छा है। तो दोनों साइड थोड़ी सी जगह छोड़ के इस तरीके से खींचते हुए इलास्टिक को हम अटैच करेंगे। अब हम साइड से यहाँ सिलाई करेंगे ऐसे। तो यहाँ सबसे पहले हम साड़ी का कपड़ा है उसे चोली से स्टार्ट करते हुए ऊपर से सिलाई करेंगे और ऐसे चोली का कपड़ा निकालते हुए पहले स्टिच करेंगे, उसके बाद अस्तर का कपड़ा जोड़ेंगे, दोनों को साथ में हम नहीं जोड़ेंगे। तो यहाँ हमने साइड में दोनों साइड अटैच कर लिया है। देखिए इस तरीके से अलग-अलग जोड़ा है।
अब हम इसे सीधा करेंगे और मैं प्रांसी को पहना के भी यह फ्रॉक दिखाती हूँ। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। होप करती हूँ आपको आइडिया पसंद आया होगा। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।